Hey plantaholics, welcome back to my channel. Hope you all doing well. Friends, this video is all about February gardening works. तो फ्रेंड्स, इस मंथ आपको ऐसे कौन से काम करने हैं अपने प्लांट्स में ताकि आपको बहुत खूबसूरत से flowers मिले और आपके जो प्लांट्स हों वो हेल्दी बने रहे। तो फ्रेंड्स, इसलिए आप लोग प्लीज़ एंड तक बने रहिएगा। तो फ्रेंड्स, शुरुआत मैं इन रोज़ प्लांट से करूँगी। आप देख सकते हो अभी ये जो flowers हैं थोड़े से फ्रेश हैं। रोज़ प्लांट में सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी काम होता है फ्रेंड्स, वो होता है स्पेंट flowers को हटाना और कोई ऐसी ब्रांच हो जिसमें कोई ग्रोथ ना हो रही हो, जैसे कि फ्रेंड्स ये थी, इसको मैंने रिमूव कर दिया है। तो इस तरीके से आप ज़रूर रिमूव कर दीजिए ताकि आपका जो प्लांट है वो अपनी सारी एनर्जी न्यू ब्रांचेज और न्यू बर्ड्स और न्यू flowers बनाने में लगा दे, उसकी एनर्जी जो हो वो वेस्ट ना हो। तो फ्रेंड्स, अपने प्लांट्स को ऐसे चेक करते रहिए जैसे कि फ्रेंड्स मैं चेक कर रही हूँ, जहाँ कहीं पर भी ग्रोथ रुक गई है या कई बार होता है जो flowers स्पेंड हो जाते हैं तो सिर्फ आपको ऐसा लगेगा सिर्फ डंडी की तरीके से ऊपर निकला हुआ, जैसे कि फ्रेंड्स आप ये मेरे बटन roses में देख रहे हो, इन्हें भी आप ज़रूर रिमूव कर दीजिए। जैसे ये बंच जब पूरा खिल के ख़त्म हो जाएगा तो जब flowers हटते हैं ना तो उनकी जो छोटी छोटी सी आपको स्टेम दिखती हैं उन्हें भी ज़रूर से ज़रूर रिमूव कर दीजिए। क्लस्टर्स ऑफ लीव्स अगर आपको दिखे कहीं बहुत ज़्यादा गुच्छों में लीव्स हैं लेकिन ग्रोथ नहीं हो रही है तो उस पर्टिकुलर जो एरिया होगा आपके रोज़ प्लांट का उसको भी आपको ज़रूर रिमूव कर देना है। जहाँ पे न्यू ग्रोथ आ रही हो उसको बस छोड़ दीजिए और स्पेंट जहाँ कहीं पे भी flowers लगे हों उन्हें ज़रूर से ज़रूर हटा दीजिए। जैसे कि फ्रेंड्स मैं आपको पूरा करके दिखा रही हूँ, आप देखिए कितनी सारी बर्ड्स आई हैं। ये जो काम फ्रेंड्स आप करोगे स्पेशली इस तरीके से स्पेंट flowers को हटाने का, तो फ्रेंड्स आपका जो प्लांट होगा वो आपको बहुत सारे flowers देगा। आप ये करके करी, आप ये करके देखिएगा अपने प्लांट्स में। ये देखिए कितने खूबसूरत से कश्मीरी गुलाब में फ्लावरिंग हो रही है, पीछे भी सारे गुलाब में फ्लावरिंग हो रही है। और फ्रेंड्स आज मैं आपको, मैं हमेशा फर्टिलाइज़र्स आप लोग के साथ शेयर करती थी, लेकिन आज मैं फर्टिलाइज़र नहीं शेयर करूँगी। मैं एक ऐसी चीज़ शेयर करूँगी जो कि मैं आपको फ्रेंड्स अभी दिखा देती हूँ। आप पहले देखिए कितने सारे बंच में जो देसी गुलाब में बर्ड्स आ गई हैं। उसका एक रीज़न है फ्रेंड्स, वो मैं आपको दिखा देती हूँ, जो कि मैं मंथ में एक बार अपने प्लांट्स में ज़रूर डालती हूँ। मैं आपसे भी कहूँगी, ये है फ्रेंड्स फिटकरी, जिसे alum भी कहते हैं या फिर पोटैश alum के भी नाम से जाना जाता है। बहुत ही आसानी से आपको किसी भी ग्रोसरी की भी शॉप में मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स आप वहाँ पे दस रुपये का फ्रेंड्स ये जो आप देख रहे हो ऐसे छोटी सी आपको इसका एक ब्रिक साइज़ का मिल जाएगा, जो कि फ्रेंड्स सेल्फ सफिशिएंट, अगर आपके पास बहुत सारे प्लांट्स हैं तो ये एक ही जो आप केक देख रहे हो छोटा सा, ये बहुत ही अच्छे से वर्कआउट करेगा। तो फ्रेंड्स बेसिकली जो फिटकरी होती है वो फर्टिलाइज़र तो नहीं होती, सबसे पहली चीज़ ये आप जान लीजिए। इसका जो रोल होता है, अब ये जो आप टुकड़ा देख रहे हो इसको मैं जस्ट पानी में डाल दूंगी, आप ऐसे भी डाल सकते हो, लेकिन फ्रेंड्स मैं पानी में ही डालकर ही इसको डालती हूँ अपने प्लांट्स में। इस तरीके से डाल दीजिए और 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ दीजिए। फिर आपको जैसे ऐसे मिल्की वाइट वाइट सा आपको दिखेगा पानी आपका जो होगा वो कलर चेंज कर देगा। तो बस आपको करना ये है, इसको आप अच्छे से मिला लीजिए, फिर अपने सभी प्लांट्स में डाल दीजिए। फिटकरी का जो काम बेसिकली होता है, जैसे कि रोज़ प्लांट्स को एसिडिक सॉइल पसंद होती है, तो ये बस आपके जो सॉइल का पीएच लेवल होता है उसको बदलता है। कई बार जो सॉइल जिन प्लांट्स को एसिडिक पसंद होती है वो उस तरीके से नहीं रह जाती, तभी वो flowers नहीं बनाते हैं। तो फिटकरी एक तरीके से बस आपके सॉइल का जो पीएच लेवल होता है उसको मेंटेन करके रखती है। जिन प्लांट्स को एसिडिक सॉइल पसंद होती है उनके लिए बहुत ही अच्छे से वर्कआउट करती है, जैसे कि roses हो गए, हिबिस्कस हो गया। तो फ्रेंड्स इस तरीके से मैं एक मग जो आप देख रहे हो वो दो प्लांट्स में डाल रही हूँ, जो कि ट्वेल्व इंचेस के पॉट्स हैं। तो आपको ऐसे ही डालना है। और जिस दिन जिस दिन आपको फ्रेंड्स ये चीज़ डालना हो, जो फिटकरी का पानी, उस दिन आप पानी मत डालिएगा, ताकि आपके प्लांट्स जो हों वो अच्छे से इन्हें एब्जॉर्ब कर ले। और फ्रेंड फिटकरी एक काम ये भी बहुत अच्छे से करती है, जब भी कभी आप ये नोटिस करिएगा कि अगर आप फर्टिलाइजर्स भी दे रहे हो अपने प्लांट्स में, सनलाइट भी है, पानी भी अच्छे से डाल रहे हो, लेकिन फिर भी बर्ड्स और flowers नहीं खिल रहे हैं, तो फ्रेंड्स उसका रीज़न ये होता है कि आपका जो प्लांट्स की रूट्स हैं वो न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब नहीं कर पाती हैं। तो फिटकरी जो आप डालते हो डाइल्यूटेड फॉर्म में, वो भी एक तरीके से न्यूट्रिशन के एब्जॉर्प्शन एब्जॉर्प्शन के लिए भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा रोल प्ले करती है। और इधर फ्रेंड्स मैं हिबिस्कस में भी डाल दे रही हूँ। तो अगर आपके पास मेनली फ्रेंड्स सभी आप फ्लावरिंग प्लांट्स में डाल सकते हो, लेकिन हिबिस्कस और roses में ये मैजिकल वर्कआउट करता है। तो फ्रेंड्स इसे आप महीने में एक बार अपने प्लांट्स में ज़रूर डालिएगा, जैसे कि मैंने आपको दिखाया, और इसका रिजल्ट भी आ, मैं आप लोग के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। अब फ्रेंड्स इधर ये जो आप देख रहे हो ये है मेरे गजेनिया के प्लांट्स। इस प्लांट में थोड़ी सी एक प्रॉब्लम होती है, ये एफिड्स को लेकर थोड़ा सा प्रोन होता है। आपको ऐसे ग्रीन ग्रीन कलर के छोटे छोटे से जो पेस्ट होते हैं वो अपने प्लांट्स की कलियों में ज़रूर दिख जाएंगे, और अगर नहीं भी दिख रहे हैं तो as a safe side precautionary आप इस तरीके से फ्रेंड्स मैं नीम स्प्रे कर रही हूँ। ये मैंने नीम ऑयल का आपकी ऑल्टरनेटिव मुझे नर्सरी वाले भैया ने दे दिया, लेकिन ये बहुत ही अच्छा वर्कआउट कर रहा है। तो फ्रेंड्स इसे मैं डाल रही हूँ। अगर आपके पास नीम ऑयल है तो जस्ट आप नीम ऑयल को भी पंद्रह दिन में एक बार डाइल्यूटेड सोप सोल्यूशन में करके ज़रूर अपने सारे प्लांट्स में डाल दीजिए। और कुछ ऐसे प्लांट जो थोड़े से प्रोन होते हैं, जैसे कि मैंने आपको गजेनिया बता दिया, इसमें थोड़ा सा पेस्ट अटैक होना कॉमन सा होता है, तो इसको आप ज़रूर से ज़रूर डालिए ताकि आपका प्लांट हेल्दी रहे। तो हेल्दी रहेगा, आपको बहुत सारे flowers देगा। इधर मेरे डहलिया के प्लांट्स हैं, इनमें भी मैं डाल दे रही हूँ। फ्रेंड्स मैं पंद्रह दिन में एक बार ज़रूर अपने सारे प्लांट्स में डाल देती हूँ। और मैं gardening Works में ये चीज़ ज़रूर आप लोग के साथ शेयर करती हूँ ताकि आप लोग को भी एक रिमाइंड हो जाए कि ये चीज़ मुझे करना है। इसके साथ साथ फ्रेंड्स इधर मेरे कुछ और सीजनल प्लांट्स हैं, आप देख सकते हो कितने अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है। और हाँ फ्रेंड्स वीक में एक बार गुड़ाई ज़रूर करिएगा, वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। लेकिन आज मेरे पास बहुत ज़्यादा काम है, इस वजह से वो मैं अभी नहीं करूँगी, मैं दूसरे दिन कर दूँगी। लेकिन मैं आप लोगों से कह रही हूँ कि वीक में एक बार ज़रूर करिएगा। मैं हर वीक करती हूँ, इस वजह से इस बार मैं शो नहीं कर रही हूँ। आज बहुत ज़्यादा इस तरीके से डेड हेडिंग वाला काम मेरे पास है। तो डायंथस में फ्रेंड्स स्पेशली डेड हेडिंग ज़रूर करते रहिए, जहाँ पे भी आपको स्पेंट flowers दिख रहे हैं उनको हटाइए, तभी आपको न्यू जो बर्ड्स होंगी वो निकलती हुई दिखेंगी और आपका प्लांट जो होगा वो थोड़ा सा हेल्दी भी दिखेगा। इस तरीके से सूखे flowers आपके प्लांट्स में अच्छे भी नहीं लगते देखने में और एक तरीके से उनकी ग्रोथ भी जो होती है वो भी रुक जाती है। तो डैंथस में ये काम ज़रूर करिएगा, ये अभी बहुत अच्छे से स्प्रिंग में फ्लावरिंग करेगा। तो जितने भी flowers खिल के हट जाते हैं उनको ज़रूर से ज़रूर रिमूव करते रहिए और चेक करते रहिए अपने जो भी प्लांट्स में आपको लगता है कि स्पेंट flowers अब हटाना ज़रूरी हो गया तो इस तरीके से आप हटा दीजिए, जैसे कि मैं हटा रही हूँ। नहीं हटाओगे फ्रेंड्स तो यहीं पे जाके इनकी ग्रोथ भी रुक जाएगी, फिर ये फ्लावरिंग नहीं करेंगे। और आप देख सकते हो एक बर्ड मुझसे कट गई, तो इसको थोड़ा सा देख के मैं चूँकि वीडियो शूट कर रही हूँ तो इस वजह से थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है। और आपको बस जितने भी स्पेंट flowers हैं उनको इस तरीके से रिमूव कर देना है। आप ये देख सकते हो जैसे मैंने हटा दिया, तो इससे अगल बगल में न्यू ब्रांचेस निकलेंगे, उन्हीं में बहुत ही खूबसूरत से flowers खिलेंगे। गजेनिया में भी ये काम बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, जो भी स्पेंट flowers है उनको आप इस तरीके से कट कर दीजिए। अगर आप कट नहीं करेंगे तो फ्रेंड्स वो सीड बनाना शुरू कर देंगे और एक तरीके से फ्लावरिंग भी कम हो जाएगी। ये भी बात जान लीजिए, अगर सोच रहे हो कि सीज़न है और ऐसे लगे रहेंगे तो फ्रेंड्स इसमें सीड बनना भी शुरू हो जाएगा, तो ये काम आप ज़रूर करिए। इधर फ्रेंड्स मेरे स्टॉक के जो प्लांट्स हैं जिन्हें मैंने सीडलिंग से लगाया था वो भी अब कटिंग मांग रहे हैं, क्योंकि इन्होंने भी फ्लावरिंग पूरी तरीके से कर दी है। तो जहाँ जहाँ पे पूरी flowers जो स्पेंट हो गए हैं उन्हें मैं जस्ट हटा दूंगी, अभी जिनमें flowers लगे हुए हैं उन्हें मैं छोड़ दूंगी। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आपके यहाँ भी जो भी विंटर फ्लावरिंग प्लांट्स हैं जिनमें डेड हेडिंग की ज़रूरत है वो ज़रूर से ज़रूर कर दीजिए फ्रेंड्स। अभी ये स्प्रिंग में भी बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करेंगे, तो हमें ऐसा नहीं है कि February आ गई तो मैंने हमने इन्हें छोड़ दिया है, बिल्कुल मत छोड़िए। ये अप्रैल तक जाके फ्रेंड्स बहुत अच्छे से मिड अप्रैल तक आपके यहाँ फ्लावरिंग बहुत अच्छे से करेंगे अगर बहुत ज़्यादा तेज़ धूप नहीं निकली, क्योंकि फ्रेंड्स आजकल तो क्लाइमेटिक चेंज की वजह से हम कह नहीं सकते कि कब मौसम बदल सकता है। और आप देखिए फ्रेंड्स कितनी खूबसूरत से डॉग flowers में भी ऐसे आप स्पेंट flowers को ज़रूर रिमूव कर दीजिए। तो फ्रेंड्स I hope आप लोगों को मेरा ये आज का वीडियो पसंद आया होगा। और फ्रेंड्स अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर आप अभी जुड़े हो मेरे इस चैनल पे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Hope you like the video. Thank you so much.